मॉनिंग बेटा और आज बहुत रोमेंटिक क्लास होने वला है क्योंकि हम लोग यूनीट के अंत में अबजेक्टिव को से रंसर करने वाले हैं और देखते देखते आप लोग पच्चास तकरीबन पच्चास अबजेक्टिव को से रंसर जाएंगे और बहुत मज़ा यह पत्याइश देखें दुवा लगेगा अब चालू करते हैं हम लोग समय को नई होता है एक माइक्रोन को माइक्रो को मायक्रोन लिख दिया माइक्रो किसको गतते हैं-6 मीटर और यह आपको सायद याद नहीं होगा तुम्हें याद देता हो एक माइको दस पर गभर फीर याद देलाता हूं आपको मिटा दो पहले स्क्रीन सोट ले लें सब कोई अब देखें क्या है मैं आपको पढ़ाया था दस पर घात का अनुलगनक किस प्रकार मुल्व होती करासी के आगे में दस पर घात लग करके उसका मान बदल जाता है और इसके भी सेमे में पढ़ाया था डेसी सेंटी मीली याद है आप लोगों को डेसी उपर ठीक है रहे गोटम डेसी सेंटी मीली माइक्रो माइक्रो नाइनो पीको फेम्टो फेम्टो के बाद एटो यहाँ देखिया क्या था डेसी मींस दस पर एक था सेंटी दस पर दस पर डेसी क्या होगा दस पर दो 2 मीली माइनस में जाएगा जी सब माइनस में जाएगा 10 पर मै इनस 3 माइक्रो दस पर मैनस चोड नाइनो दस पर मैणस नौ다 पीको दसपर मैनस 12, फेमटो दसपर मैनस 15, एटो दसपर मैनस 18, हाँ, तो हो गया, इस पर कार हम लोग देखे, डेसी दसपर मैनस एक, सेंटी दसपर मैनस 2, मिली दसपर मैनस 3, माइक्रो दसपर मैनस 6, नैनो दसपर मैनस 9, पीको दसपर मैनस 12, फेमटो दसपर मैनस 15, एटो कभ गए उसका मौन इस प्रकार देगा जैसे कि डेसे मीटर अगर घखेंगे क्या लगया मीटर के पहले डेसीमीटर डेसी मीटर क्या हो जागा तो यह हो जागा दस पर माइनस एक मीटर यानि कि एक मीटर का दस महा हिसा यह नोगा फिर आप लगाएंगे सेंटी मीटर क्या सेंटी मीटर अगर लिखते हैं सेंटी मीटर इसका अर्थ क्या हुआ कि एक मीटर का स्वमा हिसा यानि कि दस पर माइन मस्ट लूमीटर मतलब एक मीटर को एक सबार्ण से भाग करनेंगे एक सब सब्सक्राइब घंव एक मीटर मोट पर मातलब एक मिटर को एक हजार से भाग देंगे समझ में आया अब किसी बहुतिक रासी में लगाईए गा तुू उस रासी का ये कुछ हिस्सा बताना चालो कर देगा समझेंगे सब्सक्राइब देशे सेंटिमीली आप एक बार बोले मेरे साथ रीदम के साथ बोलेगा डेशे सेंटिमीली माइक्रो नैनो पीको फेम्टो एट्टो इस तरह लाइसे रट लेना है लाइसे रट नेक बात क्या करेंगा ध्यान रखेंगा एक दू तीन तक तु ठीक है उसके क्या पूचा है क्या पूचा है एक माइक्रो मीटर बराबर तो 10 पर मैंनाश 6 मीटर ना मतलब इस अनुलगना को जा सकता है ठीक ना चलिए ठीक अब आगे question देखें कितना असन question है एक मीटर तूल है यह आप 8 class, 9th class, 10th class में कहीं कहीं हलका-फलका परिचित होते रहे होंगे कि 1 meter 10 पर 10 यह अंग श्ट्रॉंग को कहते हैं किसको कहते हैं दस पर 10 यह इंग श्ट्रॉंग बराबर होता है एक मिटर होता है कभी कभी कोशियान आ जाता है क्या जनते हैं एंग श्ट्रॉंग क्या रोट को दिकत कि नहीं वह यह होता है देखो एक एंग श्रॉंग इधर रखो एक एंग श्रॉंग जब लखें कित जागा एक मीटर बटे चल जागा दस पर तो यह होता है दस पर मेनस दस मीटर समझ में आजा 10 पर 10 यह होता । FX यह होता है एक मीटर सूटा यह तरब चोटा पर बहुत चोटा बहुतं बहुत चोटा परमौनों से करुचरेया सो ओनते हैं थक कंश्रॉंग मिलेगा तो hari N is नहां दस पर साथ यह निकी दस पर साथ है कि अंग जूल के बराबर होता है उसी परकार यह दस पर 10 एंग स्ट्रॉंग मिलेगा तब एक मिटर के बराबर होता था सब्सकुशन की दस से भाग लेगा यह वता है आगे question है, एक second tool है, क्रिप्टेन घड़ी के इतना अवर्थ, क्रिप्टेन घड़ी के इतना अवर्थ, CGM घड़ी के इतना अवर्थ, CGM घड़ी के फर्स्ट वीडियो में मैंने आपको पढ़ाया था, यह second में उतना याद नहीं है, CGM घड़ी का, सब्सक्राइब करता है और इतना आवर्थ जब इतना आवर्थ जब करता है तो उसको एक सकेंड से परिवासित करते हैं सीजियम का परवनसें क्या कितना बताय थे सीजियम का सीएस पचपन यादा है 133 इदर लिखाएगा पचपन 133 यादाया तीस सीजियम में जो इलेक्ट्रोन का परियोडिक होता है पिरियड जो हता है मतलब के आवर्थ का वह 91,93, 17,70 आवर्थ का समय जोड़ देंगे तो एक सकेंड के तुल्य होता है यह आपको याद रखना आगे आगे है बल का एसाई मातरक न्यूटन और यह समतुल्य है न्यूटन की समतुल्य बताये एक न्यूटन कितने की समतुल्य 10 पर 5 डाइन का और ये क्या सिval मात्राइब एक न्यूटन परावर एक किलोग्रम मीटर पृस्केंड स्क्वार इसी को को लिखते हैं ि एक सो सेंटी मीटर पृस्केंद स्क्वार यह मिलका लाखवा 5 ग्राम स्कडाइब इसको बոिनता है यूंट किए उर्जा का SI मतरक जूल यह सम्तूली है और पर साथ के अरग के ना यह है और इसको सिजीय देस में बढ़ा की जूल बराबर एक न्यूटन मीटर इसको लिख सकते हैं एक न्यूटन गोना गोना एक मीटर अर्था इसको लिख सकते हैं क्या चीज़ दस पर पांस डाइन गोना एक सो सेंटी मीटर और यही डाइन मतलब क्या डाइन मतलब वा c, gram, cm, परती सकंड स्क्वाइर और gram, यह 10 पर 5, 10 पर 2, 10 पर 7 gram, cm स्क्वाइर परती सकंड स्क्वाइर, यह cm, cm, cm स्क्वाइर हो गया, इसी कुत बोलते हैं, کیया, अर्ग, अर्थात, 10 पर 7 अर्ग, क्वावत्ती, नहीं, आगे शुरू करते हैं यहां देखे क्या है यहां एक मीटर एक मीटर जो है क्रिप्टन 36 च्यासी क्रिप्टन क्या है क्रिप्टन एक क्या है यह अक्रिकेस है ना क्रिप्टन क्या है क्रिप्टन रेडाउन यह सब क्या है जैनान का चाववान रेडाउन एककिके उसी एक्रिके इसमें क्रिप्टन जिसका पर्मदों संग चतीस है और ये क्रिप्टन कहता है क्रिप्टन से जो energy Radioate होगा इससे जो wave निकलेगा विकरन निकलेगा तो उसका तरंगदेदर होगा होगा ना गीं जिसमें को two ers निंड़ते वहीं जिसमें की yamak question थड़ा मीस है कितनी तरंग देदर होगी किस रंग का अलग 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 होता है टैंग आ तोhmen जो option दिया यह लाल रंग के लिए यह इतना तरंग मिलेगा जैसे एक तरंग इसको कहते हैं यहां से तक दो तरंग का दूरी यहां से तक तीन तरंग का दूरी इस तरह दिए ले लेंगे और उसका लंबाई जोड़ देंगे तो वह एक मीटर का डिफिनेशन देता है और यह किस वर्न के लिए यह और इंज रेड के लिए ऑनर्स में इसको पढ़िएगा और डिपलीटिंग अभी खाले आप जान लजीए कि क्रिप्टन 36 का जो तरंग निकलता है उस तरंग का 16,50,763,73 तरंग दैद्र का लंबाई मिलाएंगे एक मीटर के बराबर एगा कोई दिखा और अब आगे चलिए अब देखिए यंग का एक नियाम पढ़िएगा परतियास्था चेप्टर में ठीक ना उससे ये कोशन उठा दिया है परतियास्था का आयतन गुणांग का विम्य सुत्र अभी आप इस भोतिक रासी को भली भोति नहीं जानते होंगे क्योंकि इसकी पढ़ाई नहीं हुई है ये परतियास्था चेप्टर में पढ़ाई होगी आपको डिरेक्ट में सुत्र बताता हूँ आप संग्यान में रखेंगे प्रतियास्था का आयतन गुनंग जो आता है एक होता है यंग यंग प्रतियास्थाता गुनंग ठेक न और एक होता है प्रतियास्था का आयतन गुनंग इसी को आयतन प्रतियास्था गुनंग भी करते ठेक न उस चेप्टर में देखेंगे लिखाओगा आयतन प्रतियास्थ प्रतिबल वटे अनुदेद्य विक्रिती विक्रिती और द्रिडता गुनंग होता है प्रतिबल वटे अप्रूपन विक्रिती एक्चुल में विक्रिती क्या है जानते हैं विक्रिती खली समझ लिए आप इसका जान जाएंगे प्रतिबल एक प्रकार का दाव है प्रतिबल क्या एक प्रकार का दाव है इसको मैं जैसे कि कोई यह जैसे है इसमें हम ऊपर से यह दाब कलाएगा और अंदर से जो लगेगा तो वह लगेगा प्रतिवल बाद मुझे बंकी समझाएंगे प्रतियास्ता चेप्टर में बढ़ यहां से समझ जाएंगे 100% समझेंगे इसके मेरा दाबा है अभी खाली आप जोनले सुट्र अीम प्रतिवल क्या है आब अव कर दुवल का तो एयक अब और व्करप्रशnd यह यहजआ बढ़ गाया थो लंबाय में परीवर्शन बटे मूंल आइसे अ होता है सबक्रॉपन यह समझेगा अगा क्तल राभान चयात्या शाब मध्य लबाई में परिवर्तन बाठे मुलों लंबाई में परिवर्तन बठे मूं लंबाई लंबाई कैंने लंबाई की हिए लिदो करते का एक यह थे लाप परतिवल मैंक बंटेक छेत्पल त्य होता है एम एन टी मैनस टू चेतपल का एल टू एक एल खत्तम एम एल नीचे में एक बच्छा घात बच्छा ओपर चलेगा मैनस एक हो जाएगा टी मैनस टू देखो अप्शन में कही है डी नमर में हो गया समझ में आया ठीक अगे हम लोग पढ़ते हैं आठ नमर आवरीती का विम्य में पढ़े हैं आवर्तकाल आवर्तकाल क्या टाइम है एक दोलर में लगा समय तो एक बटे समय का क्या हो जागा कैपिटल टी अर्ताथ इसको चला देंगे टी पर मैनस वान वासाब रितिक का विम्य सूत्र टी मैनस वान और इसमें अगर यह होते को सब दिया है माना अब परिश्टतनाव बता कोई बच्चा किसको किस से रिए परिश्टतनाव बडावर शूत्र rainfall वेल्वचे बलबटे लंबाई बिल्कूल सही बात है प्रिश्टतनाव बरावर क्या बात है प्रिश्टतनाव बरावर एप बटे l king ml t-2 z马 का लंबाई है यह एल खत्ता मर्थात M T-2 अब अपसंद देखें M T-2 देखो मिल गया अब आगे बढ़ते हैं अब हम लोग क्वेशन मर्थास पर आगे गुप्त उस्मा का भी मिया सुत्र क्या है सबसे पहले आप गुप्त उस्मा बला सुत्र याद किजिए क्या था एक अं अस्था परिबर्तन के समय एकंक द्रम्मान द्वारा उत्सर जीत या अफसोसित उस्मा को गुप्त उस्मा काते है अर्थात गुप्त उस्मा बराबर यह जो भी कुछ उस्मा है वह एकंक द्रम्मान द्वारा होना चाहिए उस्मा का भी मिया सुत्र क्या है उस्मा उर्जा कार यह सब्सक्राइब होता है ml2 t-2 और द्रमान का क्या हो जागा यह खत्तम हो गया एल 2 t-2 देखिए कहीं ऑप्सन है इसमें जीरो इस्टेंडर फॉर्म में एते हैं मिल रहा है किसमें मिल रहा है देखिए क्या है बल अगुण का भी माएं हैं किसका अब बल अगुण बराबर सुत्र में बताया हो आपको भी ये सुत्र में बल अगुण बराबर बताये क्या होता है बाल गुना लंब वत लंब वत दूरी होता है अब बल का क्या होता है MLT-2 दूरी का क्या होगा L होगा अर्थात MLT-2 कोई दिकत बाल का बार बार बोल रहा है कुछ बचा ऐसा ना हो बल नहीं समझता तो बाल बरावर सुद्र क्या होता है बाल बरावर होता है द्रमान गुना त्वारन होता है अद्रमान के लिए कैपिटल M त्वारन के लिए L T-2 है ठीक तो MLT-2 हो गया किसका ब्रमा पूछ रहा है सारवत्रिक गुरुत्वाग कर्शन नियातांग आप गुरुत्वाकरशन का शारवत्रिक नियाम 90 १ कुलास से याद के चुक 11 में आप नहीं पड़े हैं वहां था कि गुरुत्वागर्शन वाल वराबर G M M by R2 ता इसे को बोलते है आर इस्कॉार और यह दूनों गुणा बागम आजागा मुणाriver क्या गागर अब व्ल का भी मियो शुत्र बता हिए है एंट इंटो द्रमान का बता हिए काप्ट्ल 29 का बता हिए कार दमान का बता हिए कैप्टल एंट ये मियो शुत्र कि यहां तो बिम्यव्यस तुना इसे लिखाएगा सब का विम्यस तुना निकल जागा न अब कोई कटेगा एक ठोटा गया क्या बजी गया एम पर माइनस मान नीचे में है तू पर चड़ा मैनस मान एल फर क्यूब टी पर माइनस टू बराबर जी का विए सुसर देख्या ओप्सन कहीं है अब आगे हम लोग लगते हैं लगते हैं तेरा नमर क्वेशन नमर संद्धर क्या कोनी व λ रेखिये संब्एगों के अनुपात की बीम हां अब बताइए को ये संब्एग क्या हो जागा रेखिया शंबेग इसी का पिमान निकाल है ना अब कोनिये संबेग में आपको सुत्र पढ़ाया हूं आई गुना ओमेगा के बल सुत्र पढ़ाया हूं परमान नहीं यह पढ़ेंगे आगे ठीक ना कोनिये शंबेग आई गुना ओमेगा जड़त्वाग होन गुना कोनिये व बच्पन से पढ़ते आया है ना अब देखे हम चाहेंगे सब करें रख सकते हैं आई क्या है एम आरी स्क्वाइर क्या है मारी स्क्वाइर गोना ओमेगा इम भी इन में से भी खतम हो गया यह दूरी तिरजिया है इसका क्या होता है L square यह कौन ये वेग है कौन बटे time कौन बटे शमय होता है कौन का कुछ नहीं होता है अब समय का T होता है अर्था T-1 कौन ये वेग का क्या हो जागा तो हम यह रख देंगे T-1 बटे वेग का क्या होगा L T-1 वेग क्या है विस्थापन बटे समय है बेक क्या है विस्थापन बटे समय है विस्थापन एक फिता से मपत है एल समय घड़ी से टी एल्टी मैनस वन कोई पती अब देखें यह कोई कटेगा टी मिनस वन खत्म क्या हो गया एल पर क्यों वाउ क्या गजब आ गया कोण यह रिख्ये संबेग का जो अनुपात का विमा क्या आगया अब आगे अब देखें कितना गुमा के क्या है कि विमा ही दे दिया और पूछ रहा है किस कि की विमा है मतलब आपको सबका विमा जो तला है कारी की विमा तो कारी बराबर क्या होता है ब wär्ड बिष्थापन ब covering 2017 सब्सक्राइब को नई बी नमर किया है रेखिये संबेग रेखिया संबेग, बुलसूत पटाक्षे M गोना भी दरभमान गोना भेग को रेखिये संबेग कहते है M इसका होता है L T मैनस 1 अरता है M L T मैनस 1 इसका भी नहीं आई पटाबडबोल, C नमर दाब दाब बराबर बल बटे चैत्रफल बल का हो जाता है M L T मैनस 2 चैत्रफल का L 2 1 L खत्म होगा M L मैनस 1 T मैनस 2 यह गादबचान उपर चड़ेगा तो मैनस 1 हो जागा यह मिला, एक मिला C नमर मिल गया, फिर D नमर जाँस लेते हैं, D नमर है, एकंख आइतन की उरजा उरजा नहीं है वो, एकंख आइतन की उरजा और एकंख जिसका कहेगा उसको क्या करते हम लोग, भाग देते यह निकि उरजा बटे आइतन उरजा का क्या हो जाता है उरजा कारी सब एक है M L 2 T मैनस 2 क्यों, उरजा का, कारी का, उश्मा का सब का एक ही होता है और अभी भी कारी का निकाल की दिखाए है बटे L Q यह दो कड़ गया बराबर M L मैनस 1 T मैनस 2 यह भी सही है CD दोनों उत्तर हो जाएगा कोई दिखाए और अब आते हैं 15 नमर क्वेश्चन पर देखें क्या जवड़ दस्त कोशन है जलिये तरंगों का बेग भी उनकी आवरिती लेमडा, जलके घनातवर रो गुरुत्वे तवरन जी पर निर्भर करती है तो बिमिये विसलेशन के नुसार इन रासियों का संबंध क्या होगा वो जलिये तरंग भी जो है किस पर निर्भर करता है तो काता तरंग देद्र लेमडा जलका घनातवर रो और गुरुत्वे तवरन जी पर निर्भर करती है जलिये तरंगों का बेग कौन? काता किस पर निर्भर करता है तरंग है ना ये तरंग है तो तरंग में आवरिती होगा तरंग दैद्र घंधवरों होगा पर निरभर करता है तो मुण ले तो इस तरह निरभर कर R आगे बढ़ते हैं राइट के लगा देते हैं लेमडा पर एक्स और रो पर वाई जी पर जेट बोलते चलिए भी भी मियसुत रखेंगे यहां कॉंस्टेंट का को भी मियसुत नहीं रखेंगे लेमडा क्या है दूरी है क्या हो जागा ल पर एक्स घरत्व क्या है द्रमान बटे आतन है यहने की m l पर क्यूब है यहने की m l पर मैनस 3 है घरत्व यह नहीं अर्थात m l पर मैनस 3 पर y तोरण कोई परती अब सबकुस मिक्सिंग करते हैं यहां m नहीं तो हम 0 कर देते हैं l t-1 क्योंकि इदर हम दिख गया अब m बला पहले लेते हैं m बला y है नहीं होगा m पर y m पर मैनस 3 l पर मैनस 3y यहां होजगा z पर l पर z फिर t पर मैनस 2z होगा ना अब l लिखते है l ला x है यहां मैनस 3y यहां z है यानि कि x मैनस 3y और पलस z सब चिन के साथ मिल जागा ना पलस मेनस z यह गुणा में मैनस 3y है तो जूटेगा तो मैनस 3 बैन रहेगा फिर मैन पलस z जूटेगा तो पलस z रहेगा समझ में आया फिर क्या है टी टी एक खीट होए यहां मैनस 2 और z हैं पाबर मैनस 2 z रहेगा अब क्या समझा ता सि दान्थ से य बराबर 0 और 3y पलस z बराबर 1 माइनस 2 z बराबर माइनस 1 यह भी खत्म हो गया, z ब्राबर half, y ब्राबर 0, तो y 0 करेंगे तिया खत्म हो जागा, z half यह रख सकते हैं, x प्लस half ब्राबर 1, यानि x ब्राबर 1 मैनास half, अर्था आते x ब्राबर half, x half निकला, z half निकला, यह सब अमान रख देंगे हम लोग यहाँ, तो क्या हो जागा, b ब्राबर k, k, lambda पर half, row पर, row पर, जो रहीं निकला, खतम हो जागा, और g पर half, कहीं option है, होगा ही, b ब्राबर, हम अब देखिए, हाप कात क्या होता है, root, square में उकर दे, तो root इधर लाएंगे, तो क्या होगा, कई यह k में जो नहीं है, तो constant पर square cube कुछ भी चड़ा देने, इसको अंतर नहीं है, constant common घटेगा, उसे साबसे ठीक, नहीं तो सब root इधर ले, दोनों तरफ वर्गमूल कर देजिए, ठेक नहीं, तो root k को हम k-s या नया constant कर देंगे, और क्या हो जागा, इसका वर्गमूल निकला, lambda, z, नहीं मुझे, मतलब यह constant है, constant है, क्या root k भी constant है, जिसको k मन ये, k-s मन ये, g मन ये, कोई दिकत कुछ भी महन सकते हूं, बोलाने ये question में क्या constant मनना है, तो हम पहले इसको l महन लें, और आप root k को, root l को k कर देंगे, बहुत समझ रहा है, पहले हमको dilip, मेरा नाम है dilip, मैं dilip रख दूंगा constant, d ले लेकर के आता है, यहां root d आता, root d ब्राबर k रख देते, मिलता हैं के ने, समझ में आया, तो यह आ गया b square, दुनात्रप इसकोयर के थे, यह रूट तो था, यह square ना करना था, यहां गलत हो गया, क्या करना था, दुनात्रप, root ना उड़ाना है, हाँ power card क्या होता है, root हाँ power card क्या होता है, root होता है, तो root उड़ाना है, तो square करना होगा दुनात्रप न, अब यहां b square रा गया, और इधर क्या हो गया, k square, k square को k decimal लिए, यह k, बात बुज़े न, यह भी k लिख सकते हैं को नए समझें, छोड़िए, गोली मारिए इसको, टेंसर नहीं लेना यहां दिखे तो अभी, x का मान, y का मान और z का मान समझें, अब यहां आईए, भी बराबर, k है, lambda पर x, x हाप है, rho पर y, 0 है, g पर z हाप है, है न, अब देखे, हम k, lambda, g, lambda, g, पर हाप लिख सकते हैं, और यह जो k है न, k एक्चॉल में constant है, बाद समझें न, अब constant का मान अभी नहीं जान रहे हैं, इसका संकेत हम कुछ भी रख सकते हैं, बाद में जाता है, तो हम इसको भी अंदर कर सकते थे, k को अंदर भी कर सकते हैं, यहां खुब आपको जोज़रा लगता है, क्योंकि k वहाँ पहले है, तो यह डास लेकर के बढ़ जाते हैं, डास लिख कर देंगे, तब तो वर वह पावर नहीं है, किसी पर हाप पावर करना को तो कैसे करेंगे Daesh स्वाइर पर हाप ने कर सकते हैं तो वहित किये तो रहा कोके तो फूरा पर हाफ है हाप इधर ले जाओ तो इसक्वाइर वाग गया समझा कुछ नहीं यार जो टेक टाइम इसमें पेश्ट किया हाँ क्वेशन नमर 16 है क्या है गुरुत्वी त्योरन के अंतरगत मुक्त रूप से गिरतेवे पिंड का वेग इतना है क्या है यहां एच पिंड द्वारा चलेगी दूरी है तो पी और क्यू के मान याद करें गुरुत्वी त्योरन के अंतरगत मुक्त रूप से गिरतेवे पिंड का वेग इतना है क्या है वो वेग है धियां देजेगा क्या है वेग है वेग किसके नुसार बदल रहा है जी पर और H पर Q के नोसार तब काता यहां H पिंड दुवारा चिले की दूरी है H क्या है चले की दूरी जी तो गुरुती दूरर है तब काता P और Q का मान ज्याद करें तो नहीं निकलेगा फिर बिस लेशन नहीं लगा देंगे L T मैनस 1 और इधार हो जागा L T मैनस 2 पर P और L पर Q तो H दूरी नहीं हुआ समझ में आया तो इसे P Q नहीं निकल जागा सरल करके निकलेगा जरूर निकलेगा L T मैनस 1 L पर P T पर मैनस 2 P L पर Q Q है Q है हम बोलो क्या बोल रहे रहे लगा इसका अलग है इसका अलग है अभी तुम कैसे पर अगला लाएं नहीं होगा L T पर मैनस 1 L पर अब होगा P पलस Q और T पर मैनस 2 P अब सम घातता सिद्धांत से सम घातता सिद्धांत से L क्या जागा इनकी P पलस Q का वेल्यू क्या हो जाएगा P पलस Q का वेल्यू एक हो जाएगा और माइनस 2 P का वेल्यू क्या जाएगा माइनस 1 माइनस माइनस खत् म होज जाएगा P पलस Q या रख यहां हो वराबर वान मैनास हाफ अर्थातिय भी निकल गया हाफ यह पी और क्यों दूरों क्या निकल जाएगा हाफ हाफ कहीं है समझ में आया ठीक और आप आगे आगे यहां है बहुतिक राश्यों के निम्न युगमों में से किसकी विमाएं समान है कितना मस्त को सेन है कारी और सक्ति का और जास विमाँ समान है तो हम निकालेंगे यह नमर हमको नहीं मालूम है हम निकाल लेंगे कारी का क्या होता है बाए बल गुनाव इस्थापन MLT-2 गुना L बराबर ML2T-2 फिर इसमें सक्ति है शक्ति का क्या होता है बाए सक्ति किसे काते है कारी करने की दर को शक्ति काते है अब कारी का हम निकालके रखे हैं ML2T-2 बटे समय का T तो यह और उपर चड़ जागा थो जागा ML2T-3 तो यह बिमाँ समान नहीं वह दाव और एकंग छेत्रपल की उर्जा पता नहीं उसको भी हम नहीं जानते है दाव का बिमा हम निकालेंगे बल बटे छेत्रपल से ML2 MLT-2 छेत्रपल का L2 एक L खतम हुआ ML-1 यह नीचे बचा है उपर चले का मैनस 1 T-2 आगे क्या है एकंग छेत्रपल की उर्जा दाव और एकंग छेत्रपल की उर्जा एकंग छेत्रपल की उर्जा क्या है एक्चोल में यह चेत्रपल की उर्जा है और वो किसका है एकंग छेत्रपल का है किसका है उर्जाकार ये सब का एक ही होता है M L 2 T-2 बटे L2 ये खतम हो गया रथा M T-2 ये भी नहीं हुआ आगे है C नमर संबेग और उर्जा संबेग संबेग बराबर होता है दरमान गुना वेग M L T-1 वेग का खली होता है L T-1 ये भी नहीं हुआ D नमर है दाब और एकांक आइतन की उर्जा दाब बराबर होता है दाब बराबर बल बटे छेत्रपल बल का है M L T-2 छेत्रपल का है L 2 ये हो गया है M L-1 T-2 और है एकांक आइतन की उर्जा अर्थात उर्जा बटे आइतन तमने एकांक आइतन का होगा आइतन उर्जा का होता है M L 2 T-2 आइतन का होता है L Q दोट कर जागा एक L फिर भी बचा नीचे में M L-1 T-2 अर्था D नमर हो गया दाब और एकांक आइतन की उर्जा की विमाएं समान होती है देखा कैसा बना ठीक अब मिटाते हैं हम लोग पढ़ते हैं 18 नमर कौन सा कोशन पढ़ने जा रहा है 18 नमर विम्य सूत्र M L-1 T-2 किसे परदर्शित नहीं करता है इसमें कोई ऐसा है जिसका विम्य सूत्र ये नहीं हैगा तो दाब का क्या हैगा हमको नहीं याद है दाब बराबर बल बटे छेतरपल बल का M L T-2 छेतरपल का L 2 1 L खतम हुआ M L-1 T-2 तो इसका तो परदर्शित करता है और काता है नहीं करता है कोशन क्या का है नहीं करता है अब इसका निकाल लेता है यंग परतियास्था गुनांक यंग परतियास्था गुनांक यह मैं बते आता परतिवल परतिवल बटे अनुदेद्र विक्रिती अनुदेद्य विक्रिती और विक्रिती का कुछ नहीं था किसी भी परकार का विक्रिती कहे उसका बेहिए सुतर नहीं हो गया है क्योंकि परिवरतन मेंटे मूल है neste против यह दाव है इसका यहद्धा निकल जाएगा आपका निकल, फिसका निकल बेहिए THEEB हो गया, इसका भी हो गया परतीवल , शी नमर क्या है प्रातिवल , यहांं क्या बताए प्रतिवल दाव है प्रत शक्ति कारी करने की दर को शक्ति कहते हैं कारी का ML2 T-2 समय का T तो T उपर चड़ेगा और मैंस में बड़े जागा ML2 T-3 इसका हुआ बंके तिन का वाओ कोशन है किसे परदसित नहीं करता है तो ये शक्ति को नहीं करता है समझ में आया ठीक निश नमर पर वेंजक इतना निरुपीत करता है यहने कि MLT-1 किसको निरुपीत करता है फिर वहीं सबका में ब्यासुतर निकाल के देख लेंगे बल बल क्या होता है बल है द्रमान गुना त्वरण है अर्थात M L T-2 यह मैनस 1 है देखिए इसको परदसित नहीं करता है यहां करता है निरुपीत किसको करता है उर्जा उर्जा क्या है कारिया है किसी इस निकाले हाप M B स्क्वाइर से भी वहीं निकलेगा अंक का कुछ नहीं होता है द्रमान का बड़ी M हो जागा और इसका L T-1 पर स्क्वाइर बेक का यह नहीं होता है और स्क्वाइर स्क्वाइर कर दें यहने कि M L 2 T-2 यह दो दो दोनों प्चड़ गया ठीक ना तूर्जा का यह है यह भी नहीं है दाव दाव क्या है बल बटे छेत्रपल M L T-2 बटे एल इसक्वाइर चेत्पल है एक ठुकत हम जाएगा अरतात M L-1 T-2 यह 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 भी नहीं होगा आगे है संवेग संवेग क्या है द्रमान गुना वेग द्रमान का क्या होता है है M L-1 M L-1 M L-1 M L-1 समझ में आया तो उतर क्या हो जाएगा दी नमर बीस पर आते हैं क्वेशन नमर 20 क्या है प्लांक नियतंग एच का विमियस उतर क्या है यह प्लांक नियतंग आप लोग अभी नहीं पढ़ेंगे फिर भी मैं पिछले क्लास में कुछ ना कुछ बताया ह होगा कि जो फोटन होता है फोटन द्रजो एक फोटन यह वेउस यह जके दोररा उस सरुवत दूर्जेत है अरता e प्लंग निरतंग ब्राबर क्या हो जागा उर्जा बटे आप रिती यह कहां से आता है इसको आई एंस्टिंट का समिक्रान है पढ़ेंगे हम लोग क्या होता है क्या है एक फोटन का उर्जा है क्या हो जागा उर्जा बटे आप रिती क्या होता है अब रिती क्या होता है तो मैनस में दुनायत कटा सकते हैं एक ठुकर जागत क्या बचागा टी पर मिनस बचागा ना एक अधिक राश्यों की भी माई समान है यानि की यह जो जोड़ा है इसका समान हो सकता है इसका भी समान हो सकता है इसका विस गयात करके बताए था हम लोग देख लेते हैं हमको भी पता नहीं है यह नमर क्या ने możliا यूगम थ traffic कार यह बल यूगम मन बल का टो कि यूग मह रहा है इस कहीha पर इधर लग रहा है तो इन दोनों को बल यूग मू कहते हैं विप्रीद सामें है तो बराबर परिमान विप्रीद साथ बल यूग मू कुछ नहीं है बल है तो बल का क्या होता है MLT-2 फिर कार्य है कार्य का क्या होता है ML2T-2 करदोर बार इसको बता जो का हूँ बी नमर तो यह समवन हुआ नहीं है तो नहीं हुआ कोणिये संबेग और कार्य कोणिया संबेग बराबर क्या मैं बताया था आई गुना ओमेगा आई है MR2 क्या है MR2 गुना ओमेगा MR मिस क्या द्रमान कैप्टल M यह दूरी है एल पर स्कार ओमेगा क्या है क्वान बते समय है तो इसका खाले T-1 हो जागा तो अरताती है क्या हो गया है MR2 T-1 और कारी का क्या होता है कारी का दभी लिका MR2 T-2 तो यह भी नहीं हुआ समव नहीं वा तो फिर आता है थायर है C नमर पर C है और य१ंषओ और उर्जा क्या होता है Mll2 T-2 फिर यह क्या यह प्रथियास्था गुणाग फीर क्या रूक प्त्यास्था स्था गुणाग मिर्धि alltid क्या है क्या है विक्रीती का कुछ नहीं होता है किसी परकार का तीन तरग विक्रीता है तिनों में से किसी का कुछ नहीं हो क्युकि परिवर्तन ब्रते मूण अब परतिवल क्या है ना बलका होता है 2-3-2 अच्छतपल का 3-2 एककर जगा अर्थ क्ल ऑ desse ये जो रहावरं हुआ का रहावरं यह भी नहीं वह परकास वर्स औरंग देढ़ने इस फ़ोल सब्छों नहीं क्या है एक वर्स वारो प्रकास द्वारा टइख का मत रखना ध्यांद सब्रक्वार प्रकास कने Euc की का मत्र है समय का नहीं है तो दूरी दूरी जितन भी दूर गया तोसका दिम टूर्ज he बल्यूग्म कहते किसे पहले यह समझो यह बलों का एक ऐसा समू है जिसका परिमान तो पराबार होता है लेकिन दिसा विप्रित होता है ठीक न अर्थात परिणामी बल अगर ज्याद करेंगे वो शुन्य हो जाएगा बल्यूग्म क्या है तो बल का जोड़ा है जैसे यहां ल परिणामी बल जो होगा वो शुन्य भी कारख रहा है ठीक न तो बल्यूग्म का एक्चवळ में विमये सुत्र अगा जाता है जो की गलत है बाद समझ में आया, बल यूगम और बल आघहूरन दोनों दो चीज है, हमेशा दियान रख रहा है, बल यूगम और बल आघहूरन दोनों दो चीज है, और यही दोनों चीज कही जगा एक कर देता है, तो उनका concept का कमी रहता है, तो बल यूगम को बल आघहूरन ले लेता है, समझ में आया एक चिबन में दोनों दो चीज है चलो फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग बढ़ते हैं बाइश नमर निम्न में से कौन उप्युक्त मात्रकों में व्यक्त नहीं है क्या लिए रहे निम्न में से कौन उप्युक्त मात्रकों में व्यक्त नहीं है प्रतिवल वटे विक्रिती बराबर न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर तो अब सरल करके देखना होगा प्रतिवल क्या है दाब है प्रतिवल क्या है दाब है अदाब का क्या होता है न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर अब विक्रिती का कोई भीमान नहीं होता है यह सही है प परीश्ट्तनप। परिश्टनप क्या है। बल बटे लंबाई है। तो बल का होता है Newton। लंबाई का होता है मितर मीटर धूगरा का है। इसका होजाता है किलो ग्राम इसका है मीटर पर 30 सेकेंड और कापड़ पर स्क्वाइर है, वहसी है, तो कीलोग्राम मीटर स्क्वाइर स्क्वाइर, तो यह भी नहीं होगा, तॅ क्य स्फिनक है है किसा ही नहीं होगा ना नहीं है। नहीं बलब गौर करना तो इक कागज की मोटाई इतना है इससे सार्थक अंक होंगे क्या तो डिजी नंजीरो के बाहें तरफ कितनो जीरो रहे तो उसका कॉंटिंग नहीं होता है चाहिदा समल्ला वह या ना हो तो क्या हो जाएगा को सिने मरव संद्र इसलीयत नहीं होगा गजाबाद में उरजा का क्या होता है और दीखा तुम पर निकाल के जो दिखा दिये हैं पर 20 स्कारश फॉत्राइद्र मोन का किलो गरम है मीटर पर ते सकैंड यह स्कॉएर है तो यह चीज उर जाए है क्लो ग्राम मीटर सकेंड मेंनस सब्सक्राइब किसको कर तेरा बाई यह होगा जब यह और रहा है तो नहीं होगा यह गलत है समझ में आगा यह समझ में आगया 24 नमर इतना का कोटी मान क्या है कोटी मान यह द्यान दो कोटी मान किसे कहते हैं कोटी मान कैसे निकालते हैं कि इसको order of magnitude order order of magnitude magnitude कैसे ग्याद क्या आजाता है तो यह ध्यान दीजे मैं निकाल एक तरीका से बता आपको कि कोई भी शंख्या का जब exponential रूप लिखा रहाता है यह गहतां की रूप चरगहतां की रूप दस के गहात की रूप में जब लिखते हैं उसको बोलते हैं चरगहतां की रूप टिंग एकस्पोनेंसिल क्यों आता है क्योंकि बहुत बड़ा-बड़ा संख्या जो है लिखना और व लिखना अच्छा लगता है या इसको हम लिख दें एक दू तीन चार पांच छे शाट आट नौन दस ग्यारा बारा तेरह एक तीस गोना दस पर तेरह अब सांकेतिक पदित भी बताते हैं यह दस से चोटा होना चाहिए तो इसको छोटा करने के लिए दस से भाग दस से गो एक्स पोनेंशयल नौटेशन उन्टेशन से तो से गंशन नाया स्विधा के लिए और कोजित आ nghi और लिखने ने इक थैनिक ताइम लेता जगह कम चेहता है और स्विधा होती किसी भी चरगातां की मान को किसी ऐसे संख्या से भाग दे दो किसे भाग देतेंगे लेकिंस तक कुछ भी आजाए आधा मने 0-5, 0-6, 0-7 ऐसे करके एक दू एक दू एक दू एक दू फिर दू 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 एक दू आधा से लेके पांस तक के बीच में अगर कुछ यहां बच जाता है तब जिससे भाग देना पड़ा उसके घात को कहते हैं कोटी मान नियम समझ ना क्या मैं बता रहा हूं कोई भी चरगतं की रूप है जैसे एक चरगतं की मन बोलो रहे गोता 6.1 गोना 10 टो दी माइनस 34 बोल दिया वो अब इसमें पूछेगा कोटी मन क्या है तब क्या बता है सबसे पहले इसको भाग दो ऐसे संक्या से भाग दो ताकि यह कट क्या थे पुरा क्या ना यहिए तब दस पर मैनस 34 से भाग दो तब मैनस 36 मैनस 34 कट जागा तब भचेगा क्या 6.1 क्या आधा से जढ़ा है तब यह क्या करना होगा इसको 10 से भाग देना होगा क्या करना होगा कैसे देंगे जवड़ाश से भाग देगा इसको और चोटा करने के लिए दस लेना पड़ेगा दस लेंगे तिया कट के यहां आजागा देखिये तो आधास ज्यादा हुआ पांच और अधाक बीच में आगया ना जी पांच से लेके अधातक में कुछ आना चाहिए अब आया जिरो फ्लब छोई एक जिरो फ्लब पांच से उपर नहीं आए तब यहां पर रिणम क्या आजागा दस पर मैनस चोटीस पहले से और पलस में दस एक टूखा जागा इसका जो भी शंकिया दिया रहता है जो भी अगौ से उस अंको बाग देना है अपने मन से किसी Ambini जो कि पूरा उपर अभला कट के वह जीरो लेकर desas तक में कुछ भी आजाया अधाने कर Appro 당 के बींच में कुछ capacit लो टंकी है यह फिजिक्स का क्या है लो टंकी ठीक न और कुछ नहीं है बकवासी पढ़ाई है यहां देखो और एक ठोद आगा देते जैसे कुछ ले लो रहे एक मोल पर आपर कितना होता है इसमें पूचेगा कोटी मन क्या है कैसे नहीं को नहीं मालूमा कोटी मन क्या है लेकिन हम जानते है रूल का इसको पहले सबसे भाग देना है भाग देना है और यह जो है जीर आधा से लेके पंस तक के बीच में ठीक ना क्या होता है यह 10 से पहले नहीं मोलना चाहिए चलो ठीक यहां देखो यहां दिखता है यह 6.022 गुना 10 to the 23 by 10 to the 23 गुना 10 यह कहां साहिए अपने मन से लाना इसको डुण ना है वहां दिखता है क्योंकि इसको कटा ना है कटा कि हमको ऐसा संख्या पराप्त कर लाना है जो आधास से लेके पुछ के बीच में हो तो अब दस पर 24 जिरो ले लिए हम एक पर 24 जिरो ला ले लिए तो क्या होगा यह 23 भी कट जाएगा और यह बेटा भी यहां सूटके यहां आ जागा ना तो कितना से भाग दना पढ़ाता हमको भाग दना पढ़ाता दस पर 24 से दना पढ़ाता ना तैस और एक टुमिल के 24 हो गया तो यह 24 हो जाएगा order of magnitude यानि कि इसी को कहेंगे हम कोटीमान अब समझ में आया ठीक तो ऐसे आपके syllabus में नहीं है फिर भी आप topic था यह objective में थाद बता दिए इतना का कोटीमान तुरंद यहां देना कुछ नहीं करना है जरा सा स्थिर्मान रखो कितना का कोटीमान निकलना है 0.00005 का कोटीमान तो यह तो आधास से बहुत कम है हमको अधास लेकर पहुंस तक रखना तो गुछ नहीं करेंगे इस खोला देंगे नीचे क्या जगा एक पर एक दो तीच चार पांच जिरो यहनिक दस पर पांच आया आगे न जी तो पांच बटे दस पर पांच पांच हा हānक तो भगवान जीस संख्या मांगना भगवान एक ऐसा संख्या दीजिए संख्या क्या पर दिए peng अधास तो यही दस पर मैनास पांच में जो घात है मैनास पांच इसी मैनास पांच को क्या कहेंगे समझ में आया तो 24 नमर खतम हुआ ठीक है तो इस प्रकार हम 50 अब्जेक्टिव लगबग आपको बताने वाले हैं और कुछ अब्जेक्टिव तो क्या कहा हुआ।